Hello friends, this is Ankit Gupta, lecturer, civil department, Hewitt polytechnic, Lucknow. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है अर्थक्वेक इंजीनियरिंग, जो कि diploma fifth semester third year का पाठ्यक्रम है। आज हम लोग अर्थक्वेक इंजीनियरिंग का INTRODUCTION जानेंगे। नॉर्मली अर्थक्वेक जब आता है तो हमारा पूरा अर्थ हमारा शेक कर जाता है। हमारे रॉक्स फॉर्मेशन, हमारी अर्थ, हमारी जो सिस्मिक प्लेट्स हैं, जो कॉन्टिनेंटल प्लेट्स हैं, वो सब हमारी शेक कर जाती हैं। तो अर्थक्वेक जब आता है उसे हम लोग, उस स्टडी को हम लोग सिस्मोलॉजी कहते हैं। अर्थक्वेक का बिहेवियर जो हम लोग मेज़र करते हैं वो सिस्मोमीटर्स में मेज़र करते हैं, जो कि फर्दर रिक्टर स्केल में उसकी वैल्यू नापी जाती है। सिस्मिक वेव्स हमारी आती हैं, जो कि शॉक वेव्स जिन्हें हम जनरली कहते हैं, पी वेव्स, एस वेव्स और एल वेव्स, जिन सबको हम लोग मेज़र करते हैं सिस्मोग्राफ की मदद से। तो हम लोग ये आज के पाठ्यक्रम में ये जानेंगे कि अर्थक्वेक कैसे आता है और उसमें क्या-क्या टेक्निकल टर्मिनोलॉजी का इस्तेमाल होता है। तो अर्थक्वेक का जो रिएक्शन शुरू होता है वो हमारा अर्थ के बहुत नीचे शुरू होता है, पंद्रह किलोमीटर बीस किलोमीटर नीचे की सतह से शुरू होता है। जहाँ से अर्थक्वेक हमारा शुरू होता है उसे हम लोग, उस पॉइंट को हम लोग फोकस कहते हैं। और जो फोकस के ऊपर जहाँ से हमारी वेव्स, सरफेस वेव्स शुरू होती हैं, उस पॉइंट को हम लोग एपी सेंटर कहते हैं। तो जो हमारी टेक्टोनिक प्लेट्स हैं, जो हमारी कॉन्टिनेंटल प्लेट्स हैं, जब वो शिफ्ट करती हैं, मूवमेंट होता है, कंप्रेशन और टेंशन स्ट्रेसेस हमारे जनरेट होते हैं अर्थ मासेस में, तो हमारी शॉक वेव्स रिलीज़ होती हैं। तो शॉक वेव्स जो रिलीज़ होती हैं तो उसका जो बेसिक पॉइंट, मेन पॉइंट होता है वो है एपी सेंटर, जो कि सरफेस ऑफ the earth पे होता है। और एपी सेंटर के जस्ट नीचे जहाँ से हमारा वेव प्रोपोगेशन शुरू होता है वो अर्थ मास के ग्राउंड लेवल के नीचे होता है, उसे हम लोग फोकस कहते हैं। तो शॉक वेव्स हमारी कई तरह की होती हैं, कुछ परपेंडिकुलर शॉक वेव्स होती हैं, कुछ एस वेव्स होती हैं, कुछ पी वेव्स होती हैं जो कि, और कुछ एल वेव्स होती हैं, लव वेव्स होती हैं, जो कि प्रोपोगेशन के साथ हमारे शॉक बिहेवियर में चलती हैं। तो रिक्टर स्केल जनरली उन्नीस सौ तिरपन, तिरपन में चार्ल्स एफ रिक्टर जी ने बताया था कि रिक्टर स्केल में हम लोग मैग्नीट्यूड ऑफ अर्थक्वेक को नाप सकते हैं। तो जनरली रिक्टर स्केल अगर दो का अर्थक्वेक आ रहा है, रिक्टर स्केल की वैल्यू दो आ रही है, तो वो हमारा जो है नॉर्मल मूवमेंट ऑफ अर्थ है, उसे हम लोग जनरली इसमें अर्थक्वेक नहीं मानेंगे। लेकिन जैसे ही मैग्नीट्यूड रिक्टर स्केल का साढ़े चार के आसपास या फिर ग्रेटर हो जाता है तो वो हमारा अर्थक्वेक हो जाता है। सिमिलरली जैसे जो डिज़ास्टर हमारे आ जाते हैं, बहुत हैवी हैवी, कई लोग मर जाते हैं, कैजुअलिटी हो जाती है, हमारी बिल्डिंग्स फॉल कर जाती हैं, तो वहाँ पे रिक्टर स्केल जनरली हमारा eight point, eight point zero से ऊपर का होता है, जिसे हम लोग सीवियर अर्थक्वेक बोलते हैं।
रिक्टर स्केल का पैमाना जनरली इस तरह से होता है। हमारी देखिए स्केल हमारी एक होती है, सिस्मोग्राफ होता है। सिस्मोग्राफ के ही थ्रू हम लोग रिक्टर स्केल में नापते हैं कि कितनी हमारी अर्थ हमारी शेक कर रही है। ये सिस्मोग्राफ आप देख सकते हैं इस तरह से एक पेंसिल सी होती है जो कि शेक करती रहती है और जब ये शेक ज़्यादा हो जाता है, पाँच रिक्टर स्केल से ज़्यादा हो जाता है तो हमारा अर्थक्वेक आ जाता है। जनरली शेक तो हमारा मूवमेंट तो अर्थ हमारी हमेशा करती रहती है। दो रिक्टर स्केल, तीन रिक्टर स्केल में अर्थ हमेशा हमारी रिस्पॉन्ड मूवमेंट करती रहती है, लेकिन जिसको हम लोग अर्थक्वेक नहीं बोलेंगे। जो अर्थक्वेक हम लोग जनरली चार रिक्टर स्केल या पाँच रिक्टर स्केल के बाद ही उसे हम अर्थक्वेक कहते हैं। जब सीवियर हो जाता है अर्थक्वेक हमारा तो फिर वो 8.9 और 9.1 रिक्टर स्केल तक के भूकंप आ चुके हैं अर्थ में हमारे। तो इस तरह से हमारी एक मैग्नीट्यूड और रिक्टर स्केल के बीच में एक ग्राफ हमारा बनाया जाता है और एक रिक्टर स्केल, दो रिक्टर स्केल तक तो हम लोग महसूस भी नहीं कर पाते हैं कि हमारी अर्थ हिल रही है। लेकिन धीमे धीमे जैसे तीन, चार, पाँच रिक्टर स्केल या छः रिक्टर स्केल तक जाता है तो धीमे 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 हमारा माइनर अर्थक्वेक से लेकर के ग्रेटर मैग्नीट्यूड तक का अर्थक्वेक हमारी आसपास आता है। कुछ नेचुरल कॉजेज़ हैं अर्थक्वेक के, जैसे tectonic plate, tectonic movements, continental movements जो कि होते रहते हैं। इंटरनल कंप्रेशन होता है, इंटरनल टेंशन्स जनरेट होते रहते हैं अर्थ में, तो उस सब के कारण हैं अर्थक्वेक के। सिमिलरली हमारा वॉल्केनिक एक्टिविटी होती रहती है, वॉल्केनो हमारे फटते रहते हैं, लावा निकलता रहता है अर्थ मास में नीचे से, तो वो सब भी हमारे अर्थक्वेक के कारण हैं। उसके अलावा लैंडस्लाइड्स हैं, एवलांचेज हैं, ये भी अक्सर पहाड़ी एरिया में होते रहते हैं। लैंडस्लाइड हमारी होती रहती है, जो भी हमारे अर्थक्वेक के मेजर और माइनर कॉजेज हैं। कुछ मैन मेड डिज़ास्टर्स हैं, जैसे इंसानों ने, हम लोगों ने डैम्स बनाए हैं, उसके अलावा हम लोग हाइड्रोजन बॉम्ब की टेस्टिंग करते हैं, एटम बॉम्ब्स की टेस्टिंग करते हैं, जो कि हमारे मैन मेड अर्थक्वेक में आ सकते हैं। सिमिलरली कुछ डिस्ट्रक्टिव इफेक्ट्स होते हैं, जैसे बिल्डिंग हमारी गिर जाती है, एपी सेंटर के आसपास जो होता है ज़्यादा शॉक वेव्स रिलीज़ होती हैं, दूर तक जाते जाते शॉक वेव्स हमारी ख़त्म हो जाती हैं। तो हमारे जो सुनामी है वगैरह ये सब आती है, तो सुनामी जनरली अर्थक्वेक हमारी सी बेड में आ जाता है, जिसकी वजह से सुनामी जनरेट हो जाती है, पानी में अर्थक्वेक आ जाता है। तो सिमिलरली बहुत सारे क्रैक्स पड़ जाते हैं, फोल्ड आ जाते हैं अर्थ अर्थ मासेज में, फॉल्ट आ जाते हैं अर्थ मासेज में, जो कि हमारे कॉजेज़ होते हैं, डिस्ट्रक्टिव कॉजेज़ होते हैं। इससे हमारी बहुत जान मान की नुकसान हो जाता है, बिल्डिंग्स हमारी टूट जाती हैं, उसके अलावा हमारे बहुत सारी कैजुअल्टीज़ हो जाती हैं और बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस हो जाता है अर्थ की जो अपर क्रस्ट होती है, जिसे हम लिथोस्फीयर बोलते हैं। सिस्मिक बेल्ट हैं कुछ हमारे अर्थ में, जो लिथोस्फीयर में है, upper most part of the earth में। पहला सिस्मिक है, बेल्ट है हमारी सरकम पैसिफिक सिस्मिक बेल्ट, दूसरी हमारी इंडिया के आसपास चाइना में है, नेपाल में अल्पाइन हिमालयन सिस्मिक बेल्ट, तीसरी हमारी रिज सिस्मिक बेल्ट है। इसके अलावा अर्थक्वेक का इंडियन मैप है जो कि अर्थक्वेक यहाँ पे पाँच जोन में इंडियन मैप डिवाइड किया गया है। जैसे जोन वन देखिए, zone two, zone three, zone four and zone five. Zone five मतलब जहाँ पे सीवियर अर्थक्वेक आ सकते हैं, जैसे भुज में अर्थक्वेक आया था सन 2003 में, जम्मू एंड कश्मीर में कुछ अर्थक्वेक श्रीनगर में आते हैं, हिमाचल प्रदेश में कुछ अर्थक्वेक आते हैं, देहरादून में कुछ ऐसे एरिया हैं। और सिमिलरली नॉर्थ ईस्टर्न जो हमारे स्टेट्स हैं, अगरतला, मिजोरम, इम्फाल, गुवाहाटी, शिलोंग, ईटानगर, यहाँ पे भी जोन फाइव के में रखा गया है, क्योंकि अक्सर यहाँ पे अर्थक्वेक छः magnitude, seven magnitude, eight magnitude तक के आते हैं। सिमिलरली मध्य प्रदेश है, इधर महाराष्ट्र है, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, यहाँ पे नॉर्मल सिस्मिक वेव्स हैं, तो इसको जोन वन में रखा गया है। और जोन टू है हमारे उत्तर प्रदेश है, न्यू दिल्ली है जोन फोर में, चंडीगढ़ है। सिमिलरली बहुत सारे जोन्स हमारे कंट्री में बनाए गए हैं, जो कि bureau of Indian standards code ने पाँच जोन में पूरे कंट्री को डिवाइड किया गया है, उनकी magnitude of earthquake Richter scale की क्षमता पे। उसके बाद है ग्लोबल अर्थक्वेक एपिसेंटर लोकेशंस। पूरी दुनिया में कहाँ कहाँ पे अर्थक्वेक हमारे बहुत ज़्यादा आते हैं आप देख सकते हैं। यहाँ पे इंडिया में देख सकते हैं, चाइना में देख सकते हैं, उसके बाद आपका अमेरिका में देख सकते हैं, साउथ अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका, और उसके अलावा कुछ part of eastern countries and कुछ some part of South Africa. Seismic waves की मैंने डिस्कशन किया आपसे स्टार्टिंग में ही। सिस्मिक वेव्स हमारी जनरेट होती हैं वॉल्केनिक इरप्शन की वजह से, लैंडस्लाइड की वजह से, ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से। हम लोग बिल्डिंग्स बना रहे हैं तो हमारी अर्थ पे लोडिंग बढ़ती जा रही है समय के साथ, तो उसकी वजह से हमारे अर्थक्वेक जनरेट होते हैं। अर्थक्वेक जनरली ऊपर के नीचे से ही जनरेट होते हैं, फोकस क्रिएट होता है, फोकस सेंटर क्रिएट होता है, जहाँ से हमारे लैंड मास एक दूसरे से लड़ते हैं, भिड़ते हैं और कंप्रेशन और टेंशन की वजह से फोल्ड और फॉल्ट हमारा जनरेट होता है। फोल्ड मैंने बोला स्टार्टिंग में भी, फोल्ड क्या है, जब दो अर्थ मासेस एक दूसरे के पास आ जाते हैं और एक दूसरे के पास आते जाते हैं तो फिर हमारा एक रॉकी माउंटेन की तरीके हमारा एक स्ट्रक्चर बन जाता है, जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर बन जाता है, जिसे हम लोग फोल्ड कहते हैं। और जब दो अर्थ मास एक दूसरे से दूर चले जाते हैं तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, फॉल्ट कहते हैं। एक दरार सी पड़ जाती है। जो हमारे माउंटेन्स फॉर्म हो हैं अर्थ में वो सब फोल्ड के कारण फॉर्म्ड हैं, और जो खाइयाँ हैं हमारी दरारें हैं वो सब फॉल्ट के कारण फॉर्म है। तो कुछ सिस्मिक वेव्स की बात हो रही थी। सिस्मिक वेव्स में हम लोग पहली वेव्स देखते हैं पी वेव्स, जिन्हें हम लोग प्रोपोगेशन वेव्स कहते हैं। इनकी वेलोसिटी जो है पाँच से आठ किलोमीटर पर सेकेंड के आसपास की होती है। पी वेव्स हमारी लिथोस्फीयर सरफेस पे दिखाई देती हैं। इस तरह से देखिए फिगर में, इस तरह से जहाँ से हमारा एपिसेंटर जनरेट होता है वहाँ पे पी वेव्स हमारी इस तरह से जनरेट होती हैं, तो जो कि हमें सरफेस पे के अलोंग एक्स डायरेक्शन में हम लोग को दिखाई देती हैं। तो पी वेव्स मतलब जितनी दूर तक जाएंगी, तो स्टार्टिंग जहाँ से हमारा एपिसेंटर है वहाँ पे बहुत ज़्यादा हलचल होगी, उसके बाद धीमे धीमे जाते जाते पी वेव्स की इंटेंसिटी हमारी लो होती जाती है। सिमिलरली एस वेव्स है, एस वेव्स को हम लोग शियर वेव्स बोलते हैं। शियर वेव्स क्या हैं? जो हमारी वाई डायरेक्शन में अगेंस्ट प्रोपोगेशन वाई डायरेक्शन में जो मूवमेंट होता है अर्थ का, उसे हम लोग एस वेव्स बोलते हैं, जिनको हम लोग शियर वेव्स भी बोलते हैं। इस तरह से फिगर में आप लोग देख सकते हैं। एस वेव्स क्या है? जनरली हमारी जो प्रोपोगेशन हो रहा है वाई डायरेक्शन में, उसे हम लोग एस वेव्स बोलते हैं। सिमिलरली एम्पलीट्यूड आता है, वेवलेंथ आती है एस वेव्स की। एम्पलीट्यूड जितना ज़्यादा हैवी होगा, जितना ज़्यादा रिक्टर स्केल ज़्यादा होगा, उतना एम्पलीट्यूड हमारा यहाँ देखिए हैवी होगा, उतने हमारे वाइब्रेशंस हैवी होंगे, और उसी के कारण हमारे जो अर्थ की मूवमेंट है उतना ज़्यादा वो हिल जाएगी हमारी पूरी तरह से अर्थ, तो बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन होगा, बहुत ज़्यादा कैजुअलिटी आ जाएगी। उसके बाद हमारे आती हैं एल वेव्स। एल वेव्स को हम लोग लव वेव्स भी बोलते हैं, L O V E, Love waves. ये हमारी जेड डायरेक्शन में एक्ट करती हैं। इस तरह से देखिए फिगर में जेड डायरेक्शन में हमारी एल वेव्स चल रही हैं। तो एल वेव्स का भी बहुत ज़्यादा मूवमेंट ज़्यादा अच्छा नहीं होता है, इससे बहुत ज़्यादा हमारी वाइब्रेशंस क्रिएट हो जाती हैं अर्थ लिथोस्फीयर पे, जिससे हैवी डिस्ट्रक्शन होने की पूरी संभावना है। तो तीनों वेव्स एक साथ एक्ट करती हैं। पी वेव्स आपकी सरफेस पे एक्ट करती है, एस वेव्स आपकी Y direction internal to the lithosphere act करती हैं, और एस वेव हमारी जेड डायरेक्शन में अर्थ को हिला देती हैं। तो तीनों वेव्स जनरेट होती हैं जबकि हमारा एपिसेंटर से ही शुरू होता है, तीनों वेव्स वहीं से जनरेट होती हैं। जितनी ज़्यादा हमारी रिक्टर स्केल में भूकंप आने की संभावना बढ़ जाती है, मान लीजिए आठ Richter scale, nine point two Richter scale, जैसे कि जापान है, चाइना है, ऑस्ट्रेलिया है, यहाँ पे पूर्व में 9.5, 9.6 रिक्टर स्केल के भी भूकंप आ चुके हैं। तो ये भूकंप बहुत ही ज़्यादा हानिकारक हैं, क्योंकि इसमें पी वेव्स बहुत ही ज़्यादा मैग्नीट्यूड में और इंटेंसिटी में हैवी होती हैं, कई दूर, काफ़ी दूर तक चली जाती हैं। एल वेव्स के भी डायरेक्शन इसमें बहुत ज़्यादा मूवमेंट का हो सकता है, वेलोसिटी हमारी दो से छः किलोमीटर पर सेकेंड। और इसके अलावा हमारी जो एस वेव्स हैं, जो, जो कि हमारी परपेंडिकुलर वेव्स होती हैं, शियर वेव्स होती हैं, जो कि पी वेव्स के जस्ट ऑल्टीट्यूड में काम करती हैं, वो भी बहुत हैवी शॉक क्रिएट करती हैं, जिससे कि डिज़ास्टर की इंटेंसिटी हमारी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो अर्थक्वेक एक नेचुरल फॉर्मेशन है, नेचुरल है, इसको हम लोग रोक नहीं सकते, इसको, इसके बारे में हम लोग थोड़ा रिक्टर स्केल के पैमाने से पता लगा सकते हैं। अगर कुछ समय पहले पता चल जाए तो इससे हम लोग एरिया को खाली कर सकते हैं, एक्सक्लूड कर सकते हैं, वहाँ से लोगों को हटा सकते हैं, ताकि हमारी कम से कम जान माल की नुकसान हो। कुछ प्रिकॉशंस हम लोग जो ले सकते हैं, जैसे कि अर्थक्वेक रेजिस्टेंट बिल्डिंग बनाएं, कंक्रीट का कम से कम इस्तेमाल करें, वुड, टिम्बर, इन सब चीज़ों का हम लोग ज़्यादा इस्तेमाल करें, सैंड के स्ट्रक्चर्स बनाएं। तो इस सब से हम लोग क्या कर सकते हैं कि जो अर्थ, अर्थक्वेक के कारण जो डिज़ास्टर हो रहा है, जो जान माल का नुकसान हो रहा है, उसको हम लोग कम कर सकते हैं।
तो अर्थक्वेक को हम लोग कम करने के तरीके हैं हमारे पास। एज अ सिविल इंजीनियर इन तरीकों को हमें सीखना पड़ेगा। जैसे फाउंडेशंस हैं, फाउंडेशंस को हम लोग ज्वाइन कर सकते हैं एक दूसरे से बीम में, प्लिंथ बीम बना सकते हैं, जिससे कि हमारा जो सेटलमेंट होगा वो इवन सेटलमेंट होगा। क्योंकि अगर किसी बिल्डिंग का अनइवन सेटलमेंट हुआ तो क्या होगा कि उसमें बहुत ज़्यादा फेलियर की संभावना बढ़ जाएगी और जिससे कि हमारी बिल्डिंग पूरी तरह से कोलैप्स कर जाएगी। तो हम लोग को ऐसे स्ट्रक्चर बनाने हैं जो कि भूकंप विरोधी स्ट्रक्चर हो, अर्थक्वेक रेजिस्टेंट स्ट्रक्चर हो। तो कुछ प्रिकॉशंस हम लोग ले सकते हैं कि जैसे पहले ही से एरिया को हम लोग खाली करा दें। अगर कुछ पहले हम लोग को पता चल जाए कि सिस्मिक वेव्स बढ़ रही हैं, रिक्टर स्केल में पैमाना दो, चार से पाँच के आसपास आ रहा है, तो फिर ये कहा जाता है कि सभी लोग वो एरिया खाली कर दें। जो हमारी कम्युनिकेशन इंडस्ट्रीज़ हैं और जो टेलीविज़न के थ्रू या ब्रॉडकास्टिंग के थ्रू हम सबको बता सकते हैं कि आप इस एरिया से निकल जाइए, लिफ्ट का यूज़ ना करिए, स्टेयर केस लिफ्ट का यूज़ ना करिए, स्टेयर केस का यूज़ करके बिल्डिंग खाली कर दीजिए। Because होता क्या है संभावना कि जैसे चार पाँच रिक्टर स्केल पे भूकंप आया तो वहाँ से उसके बाद बड़े भूकंप आने की संभावना बढ़ जाती है। तो हम लोग को अर्थक्वेक रेजिस्टेंट बिल्डिंग बनानी पड़ेगी और ऐसी अथॉरिटीज़ रखनी पड़ेगी जो कि कम्युनिकेट करें लोगों को कि आप उस एरिया से बाहर जाएँ। तो इसी तरीके से अर्थक्वेक रेजिस्टेंट बिल्डिंग बनाने में हम नीचे जो फाउंडेशन हम लोग बना रहे हैं, मान लीजिए आइसोलेटेड फुटिंग है या कंबाइंड फुटिंग है, तो उसको हम लोग स्ट्रैप फुटिंग या फिर स्ट्रिप फुटिंग में हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं। नीचे प्लिंथ बीम में उन सबको ज्वाइन कर सकते हैं। प्लिंथ बीम में ज्वाइन करने के बाद इवन सेटलमेंट होगा और उससे जो कि संभावना जो है जान माल की नुकसान की संभावना है वो कम हो जाएगी। इस तरह से देखिए फिगर में आप लोग देख सकते हैं कि बीम्स और कॉलम्स को हमने नीचे ग्राउंड लेवल पे ही ज्वाइन कर दिया। इससे क्या होगा कि एक अकेली फुटिंग जो है हमारी अकेली कॉलम जो है एक साथ बैठेगा नहीं। इससे बहुत अच्छा हो जाता है कि बिल्डिंग अगर बैठेगी भी एस वेव्स, पी वेव्स या एल वेव्स के कारण, तो वो कि इवन सेटलमेंट होगा, जिससे कि हमारे बिल्डिंग में ओवरऑल क्रैक्स जो हैं वो कम हो जाएंगे। तो इस तरह से संभावना हम लोग करते हैं कि अर्थक्वेक रेजिस्टेंट बिल्डिंग बनाने की कोशिश करते हैं। इसमें आप देख सकते हैं फिगर में कि किस तरीके से स्प्रेड फुटिंग को हम लोगों ने नीचे स्ट्रिप फुटिंग में कन्वर्ट कर दिया है और इसको हम लोगों ने प्लिंथ बीम से बांध दिया है। तो ये कनेक्टिंग बीम्स का काम क्या होता है? ये कनेक्टिंग बीम्स जो हैं हमारी जो अकेली आइसोलेटेड फुटिंग्स हैं उनको ज्वाइन कर देती हैं। उनको ज्वाइन करने के साथ क्या होता है कि इनका सबका इवन सेटलमेंट होता है। सॉइल में इन सबका इवन सेटलमेंट है। अगर इवन सेटलमेंट है तो उतना ही कम क्रैक्स पड़ेंगे अर्थक्वेक में, क्योंकि अर्थक्वेक रोका नहीं जा सकता। Earthquake is a natural movement, उससे आपको फोल्ड फोल्ड को भी झेलना है उसके और फॉल्ट को भी झेलना है, क्योंकि सिस्मिक एक्टिविटी होती जाती है और सिस्मिक एक्टिविटी को हम नेचुरल है, क्योंकि because अर्थ जो है अंदर से खोखली है, it's a liquid अंदर, मेंटल है, मेंटल लिक्विड। तो लिक्विड पे ही सारी जो हमारी सेवन कॉन्टिनेंटल प्लेट्स हैं वो लिक्विड पे ही तैर रही हैं। तो वो समय के साथ क्या होता है, एक दूसरे से लड़ती हैं, जुड़ती हैं, तो उससे हमारे वॉल्केनिक इरप्शंस होते हैं, हमारी सिस्मिक वेव्स जनरेट होती हैं। तो जिसकी वजह से हम हम लोग ओवरऑल बिल्डिंग को कोशिश करते हैं कि जो भी हम लोग आरसीसी कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं या आरबी कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं या कोई भी हम लोग कंस्ट्रक्शन मटेरियल यूज़ करके कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, तो हल्का कंस्ट्रक्शन मटेरियल का इस्तेमाल करें। जैसे जापान आप जाएंगे तो जापान में टिम्बर की छतें ज़्यादा बन रही, टिम्बर के घर ज़्यादा बन रहे हैं, because timber से, क्योंकि टिम्बर टूटेगा तो उससे थोड़ा कम नुकसान होगा, लेकिन कंक्रीट टूट गई तो कंक्रीट के बीच में आरसीसी है, रेनफोर्समेंट है, सरिया है, तो सरिया टूट के गिरेगी इंसान पे तो इंसान को ज़्यादा लॉस होगा। सिमिलरली हम लोग क्रॉस ब्रेसिंग्स का भी इस्तेमाल करते हैं। क्रॉस ब्रेसिंग्स का इस्तेमाल करके हम लोग स्ट्रक्चर को स्टेबिलिटी देते हैं। शियर वॉल्स आजकल इस्तेमाल हो रही हैं। शियर वॉल्स मतलब कि आजकल कोई भी ब्रिक का कंस्ट्रक्शन नहीं इस्तेमाल हो रहा है बिल्डिंग में, हम लोग ब्रिक्स नहीं इस्तेमाल कर रहे हैं, हम लोग कॉन्क्रीट में ही शियर वॉल्स का इस्तेमाल कर रहे हैं। शियर कोर्स हम लोग बना रहे हैं, बेस आइसोलेटर हम लोग कर रहे हैं, जो हमारी आइसोलेटेड फुटिंग्स हैं उन सबको हम लोग नीचे ही ग्राउंड लेवल में ही बाँध दे रहे हैं। हम लोग बेसमेंट भी कम बना रहे हैं आजकल, लेकिन अगर बेसमेंट बना भी रहे हैं तो उसको पूरा आरसीसी कंस्ट्रक्शन से ही बना रहे हैं, उसमें आरबी कंस्ट्रक्शन का इस्तेमाल नहीं हो रहा है। तो क्रॉस ब्रेसिंग्स भी बहुत ज़्यादा मदद करती है कि अनइवन सेटलमेंट ना हो बिल्डिंग का, बिल्डिंग का इवन ही सेटलमेंट हो। तो ये सब बहुत रेजिस्टेंट, आगे मैं बताऊंगा आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में कि अर्थक्वेक रेजिस्टेंट बिल्डिंग हम लोग कैसे बनाते हैं। इस तरह से आप देख सकते हैं फिगर में क्रॉस ब्रेसिंग की मदद से कैसे हम लोगों ने बिल्डिंग को रोका हुआ है। तो इस ये सब जैसे अर्थक्वेक प्रोन्ड एरिया हैं, जैसे जम्मू एंड कश्मीर या फिर अगरतला, मिजोरम, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स, तो वहाँ पे अर्थक्वेक आना बहुत ही आम बात होती है। आप जापान चले जाएंगे, चाइना चले जाएंगे, वहाँ पे अर्थक्वेक आना बहुत ही आम बात है। तो वहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, अर्थक्वेक रेजिस्टेंट बिल्डिंग बनाने का प्रयास करते हैं। तो ऐसा हम लोग तभी कर पाएंगे जब हम लोग बीम और कॉलम्स को नीचे से ही प्लिंथ लेवल पे ज्वाइन करेंगे, उनको क्रॉस ब्रेसिंग की मदद से हम लोग बिल्डिंग में क्रॉस ब्रेसेस लगाएंगे कई जगह, ताकि क्या हो, अनइवन सेटलमेंट ना हो। हमारी जो स्लैब कॉलम जॉइंट्स हैं उनको हम जॉइंट्स को अच्छे से बनाएंगे, कॉलम फाउंडेशन जॉइंट्स हैं उन जॉइंट्स को हम लोग अच्छे से बनाएंगे, रेनफोर्समेंट हम लोग अच्छा इस्तेमाल करेंगे जिसकी डक्टिलिटी ज़्यादा हो, जिसकी टेंशन झेलने की क्षमता ज़्यादा हो। तो ऐसे कंस्ट्रक्शन करके हम लोग भूकंप विरोधी बिल्डिंग का निर्माण कर सकते हैं। उसके बाद आता है डिज़ास्टर में, जैसे लैंडस्लाइड। लैंडस्लाइड जल्दी आपको यहाँ यूपी में तो नहीं दिखेगी, लखनऊ में, लेकिन बट आप जब हिमाचल प्रदेश जाएंगे या उत्तराखंड जाएंगे या जम्मू एंड कश्मीर जाएंगे, यहाँ पे माउंटेनस एरिया है, वहाँ पे लैंडस्लाइड आना बहुत ही आम बात है। लैंडस्लाइड आती है और नॉर्मली हमारा लैंड मास जो है खिसक जाता है due to shear failure. Soil का शियर फेलियर होता है या रॉक का भी, या डेब्रीज हैं जो छोटे पत्थर होते हैं उन सबका क्या होता है, शियर फेलियर हो जाता है, जिसकी वजह से हमारी लैंडस्लाइड बहुत ही आसानी से आ जाती है। तो लैंडस्लाइड भी एक कारण है, क्योंकि काफ़ी अर्थ मास एक साथ एक जगह से निकल के बैठ जाता है, जो भी जो कि हमारा शॉक वेव्स जनरेट करता है, और उससे भी हमारे पी वेव्स, एस वेव्स और एल वेव्स जनरेट होते हैं लिथोस्फीयर अर्थ की जो अपर क्रस्ट है, और उसमें हम लोगों को काफ़ी नुकसान झेलना पड़ जाता है, क्योंकि शॉक वेव्स बहुत ही तरह भयानक है हम लोगों के लिए। वो हमारा जो नेचुरल फॉर्मेशन होता है लिथोस्फीयर का, उसको वो तोड़ देती हैं और आपस में एक दूसरे से इतना ज़्यादा शॉक क्रिएट कर देती हैं कि हमारी जो लैंड मास है ऊपर की वो पूरी तरह से हिल जाती है और डैमेज हो जाती है।
लैंडस्लाइड इस तरह से आप देख सकते हैं, अक्सर पहाड़ी इलाकों में लैंडस्लाइड देखी जाती है। उत्तराखंड में सन 2015 में बहुत ज़्यादा भयानक सुनामी आ गई थी। सुनामी मैंने डिस्कस किया था पहले भी आपको। सुनामी जब जनरली पानी के अंदर जब हमारा अर्थक्वेक आ जाता है, तो जैसे मान लीजिए पानी के अंदर पाँच मैग्नीट्यूड का रिक्टर स्केल का अर्थक्वेक आया, तो उस रिक्टर स्केल में क्या होता है कि पानी के अंदर वो 25 मैग्नीट्यूड का हो जाता है, क्योंकि वो पानी की वेव्स को बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है, बहुत ज़्यादा बढ़ा के उनको जनरेट कर देता है। तो हमारी बहुत ही हैवी वेव्स हो जाती हैं, 100 मीटर 120 मीटर की हैवी पानी की अगर वेव्स हो जाएंगी तो भी बहुत बड़ी समस्या है हम लोगों की। तो लैंडस्लाइड बहुत ज़्यादा आई थी उत्तराखंड 2015 में, उसमें बहुत ज़्यादा जान माल का नुकसान हुआ था। हमारे बहुत ज़्यादा होटल जो कि बने थे हमारे स्लोप्स पे, पहाड़ों के स्लोप्स पे, वहाँ पे बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन हुआ था। तो सुनामी और लैंडस्लाइडिंग दोनों एक दूसरे से बहुत ज़्यादा जुड़ी हुई है। उत्तराखंड में हम लोग ने हाल ही में 2015 में जो हैवी डिस्ट्रक्शन हुआ था उसको हम लोगों ने सबने देखा था। सिमिलरली लैंडस्लाइड हजार्ड्स हैं। हजार्ड्स मतलब जनरली लैंडस्लाइडिंग पे हम लोग को जहाँ पहाड़ों पहाड़ों की दरारें हैं या पहाड़ जहाँ पे स्लोपिंग है, वहाँ पे हम लोग को कंस्ट्रक्शन नहीं करना चाहिए। इसलिए नहीं करना चाहिए क्योंकि हैवी रेनफॉल की वजह से, क्योंकि बारिश होती रहती है, आप ईस्टर्न स्टेट्स में चले जाएंगे वहाँ चौबीसों घंटे बारिश होती है। महाराष्ट्र में जाएंगे आप नीचे वेस्टर्न घाट या ईस्टर्न घाट्स में जाएंगे इंडिया में, तो वहाँ पे काफ़ी बारिश होती रहती है। तो बारिश से क्या होता है, मट्टी हमारी कटती रहती है, स्टोन्स हमारे कटते रहते हैं, बीच में झरने भी निकलते रहते हैं, तो वो सब भी लैंडस्लाइड का बहुत ही हैवी कारण है। तो लैंडस्लाइडिंग भी एक तरीके से अर्थक्वेक को डिज़ास्टर में बहुत ज़्यादा रोल प्ले करती है। कुछ नेचुरल कॉजेज़ हैं लैंडस्लाइडिंग के, जैसे कि पोर वाटर प्रेशर जो कि हमारा सॉइल में होता है, परकोलेशन होता रहता है, सीपेज होता रहता है, हमारी नदियां हैं, हमारे लेक्स हैं, उससे क्या होता है, नदियां बहती रहती, इरोजन होता रहता है, सॉइल इरोजन मतलब कि सॉइल कटती रहती, मट्टी कटती रहती है। उसके अलावा हमारे वॉल्केनिक इरप्शंस हैं। अब अभी तो बहुत सारे डेड वॉल्केनो हैं हमारे अर्थ में, लेकिन अक्सर वॉल्केनिक इरप्शंस भी हमारे बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होते हैं। वॉल्केनिक इरप्शंस क्या करते हैं कि हमारा जो अर्थ के अंदर जो मैग्मा है, लावा है, जो मोल्टन मटेरियल है, वो मटेरियल हमारा बाहर आ जाता है, जिससे कि हमारे अर्थ के अंदर के जो प्रेशर झेलने की क्षमता होती है, कंप्रेशन और नेचुरल टेंशन है, नेचुरल कंप्रेशन झेलने की क्षमता बहुत कम हो जाती है। इसकी वजह से क्या होता है कि हमारा जो सारा पदार्थ अंदर होता है, मोल्टन मैग्मा, लावा, वो बाहर निकल के आ जाता है। इससे क्या होता है कि अंदर के जो स्ट्रेसेस जनरेटेड हैं, जो स्ट्रेसेस एक दूसरे को झेल रहे होते हैं, नेचुरल स्ट्रेसेस, वो सब पूरी तरह से डैमेज हो जाते हैं। डैमेज होने के कारण क्या होता है कि एकदम से शॉक वेव्स जनरेट होती हैं, लैंडस्लाइडिंग की समस्या बढ़ जाती है। और जब लैंडस्लाइडिंग की समस्या बढ़ जाती है तो शॉक वेव्स जनरेट होती हैं, और शॉक वेव्स जनरेट होने के कारण हमारे अर्थ में अर्थक्वेक जनरेट होने की संभावना बढ़ जाती है।
कुछ नेचुरल डिजास्टर्स हैं जिनको हम लोग नहीं रोक सकते, जैसे लैंडस्लाइडिंग है को हम लोग नहीं रोक सकते, अर्थक्वेक को हम लोग नहीं रोक सकते। लेकिन कुछ ह्यूमन कॉजेज हैं, इंसान ने भी बहुत ज़्यादा ऐसा कंस्ट्रक्शन कर रखा है जो कि बहुत ही ज़्यादा संभावना क्रिएट कर देता है डैमेज की। जैसे कि हम लोग अंडरग्राउंड कंस्ट्रक्शन करते हैं, अंडरग्राउंड मेट्रो हम लोग बना रहे हैं। लखनऊ में आपने अंडरग्राउंड मेट्रो का कंस्ट्रक्शन देखा, सिमिलरली आप नॉर्थ इंडिया में जाएंगे, दिल्ली में आपने अंडरग्राउंड कंस्ट्रक्शन का बहुत बड़ा नमूना D M R C, Delhi metro rail corporation. और उसके अलावा हम लोग सीवरेज भी बहुत हैवी हैवी सीवरेज डाल रहे हैं। तो इस सब हम लोग क्या करते हैं, अर्थ को एक्सकवेट करते हैं। और जब अर्थ एक्सकवेट होती है तो क्या होता है कि हमारे जो नेचुरल स्ट्रेसेस अंदर डेवलप्ड हैं, जो कि ऊपर का भार, लिथोस्फीयर का भार झेल रहे हैं, वो डैमेज हो जाते हैं। तो सीवरेज सिस्टम जो है और नेचुरल ड्रेनेज अगर है तो कोई समस्या नहीं, लेकिन जो आर्टिफिशियल ड्रेनेज सिस्टम है, रोड्स हम लोग अंडरग्राउंड बना रहे हैं, हम लोग टनल बना रहे हैं। अभी आपने जम्मू एंड कश्मीर में हाल ही में टनल देखा, अटल टनल। उसके अलावा हम लोग रेल, रेल सिस्टम बना रहे हैं, मेट्रो सिस्टम बना रहे हैं, ट्यूब सिस्टम बना रहे हैं ट्रांसपोर्टेशन के लिए। तो ये सब भी बहुत बड़े कारण हैं अर्थक्वेक जनरेट करने के लिए और लैंडस्लाइडिंग जनरेट करने के लिए। तो इन सब के पीछे भी हम लोग को जाना पड़ेगा, समझना पड़ेगा कि हम लोग नेचुरल इंटेंसिटी और नेचुरल चीज़ों को हम लोग ना छेड़ें और ना ही उनको हम लोग डिस्ट्रॉय करें। तो हम लोग को कंस्ट्रक्शन में मॉडिफिकेशन करना पड़ेगा, construction of road, railway, bridges, इन सब में मॉडिफिकेशन करना पड़ेगा। हम लोग माइनिंग करते हैं कोल की, क्वारिंग करते हैं, क्वारिंग मतलब एक्सकवेशन ऑफ कोल और पेट्रोलियम, तो क्योंकि हर चीज़ सारा खदन खनान खनन हमारा अर्थ से ही होता है, तो हम सबको सबको कम करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, हम लोग को ट्री प्लांटेशन करना पड़ेगा, एफॉरेस्टेशन करना पड़ेगा, जिसकी वजह से क्या होगा कि हमारे जब पेड़ बढ़ेंगे तो फिर क्या करेंगे, पेड़ हमारी सॉइल की सतह को बांधे रखेंगे, उनको समझेंगे, उनको बांधे रखेंगे, तो जो हमारे नेचुरल स्ट्रेसेस हैं वो ईजिली से इधर उधर नहीं जाएंगे। तो लास्ट में मैं आपसे थोड़ा सा जिस्ट इस टॉपिक का डिस्कस करूंगा कि स्टार्टिंग में हमने देखा कि अर्थक्वेक हम लोग कैसे मेज़र करते हैं रिक्टर स्केल में, और सिस्मोग्राफ की हेल्प से हम लोग अर्थक्वेक मेज़र करते हैं। और अर्थक्वेक क्यों आता है? Due to seismic activity. Seismic activity का मतलब है कि हमारी जो लैंड मास है वो एक, बहुत ज़्यादा हिल रही है, शॉक वेव्स जनरेट हो रहे हैं, पी वेव्स आपकी प्रोपोगेशन वेव्स हैं, एस वेव्स आपकी शियर वेव्स हैं और एल वेव्स आपकी लव वेव्स हैं। तो पी वेव्स आपकी एक्स डायरेक्शन में एक्ट करती हैं और एपी सेंटर आपका जो अर्थक्वेक का सेंटर होता है जो कि lithosphere upper crust of the earth पे होता है, और एपी सेंटर के जस्ट नीचे हमारा क्या होता है, फोकस, जहाँ से मेन हमारा अर्थक्वेक शुरू होता है। फोकस हमारा 15 किलोमीटर, 20 किलोमीटर, 50 किलोमीटर नीचे भी अर्थ क्रस्ट के हो सकता है। फोकस वो पॉइंट होता है जहाँ से हमारा इंटेंसिटी ऑफ मैग्नीट्यूड जनरेट होता है सिस्मिक एक्टिविटी का, और वो ऊपर आकर के एपिसेंटर, उस पॉइंट को हम लोग एपिसेंटर बोलते हैं। एपिसेंटर से वो कन्वर्ट होकर के फिर वो एस वेव्स, पी वेव्स और एल वेव्स को जनरेट करता है। तो अर्थक्वेक हम लोग ने इस तरह से देखा। उसके बाद हम लोग ने देखा कि अर्थक्वेक के कारण क्या हैं आने के, कुछ नेचुरल डिजास्टर्स हैं, कुछ मैन मेड डिजास्टर्स हैं। नेचुरल डिजास्टर जैसे रिवर बह रही, सॉइल इरोजन हो रहा है, वॉल्केनिक इरप्शंस हो रहे हैं, नेचुरल फोल्ड के फॉर्मेशन हो रहे हैं, नेचुरल फॉल्ट के फॉर्मेशन हो रहे हैं। सिमिलरली हम लोगों ने कुछ मैन मेड कारण देखे कि हम लोग हाइड्रोजन बम की टेस्टिंग कर रहे हैं, एटम बम्स की टेस्टिंग कर रहे हैं, तो वो सब भी अर्थ के नीचे होता है। जैसे हाल ही में इंडिया में पोखरन टेस्ट में हम लोगों ने हाइड्रोजन बम का टेस्ट किया था, तो वो सब भी न्यूक्लियर बम्स हैं। न्यूक्लियर फिजन और न्यूक्लियर फिजन फ्यूजन की रिएक्शंस हम लोग टेस्टिंग करते हैं, वो भी अर्थ के नीचे होता है। तो अर्थ के नीचे हम लोग कुछ भी करें, चाहे कंस्ट्रक्शन करें, चाहे रोड मैप बनाएँ, चाहे रेल ट्यूब जंक्शंस बनाएँ, चाहे बिल्डिंग्स हम लोग बनाएँ, चाहे बेसमेंट्स हम लोग कंस्ट्रक्ट करें, तो हम लोग नेचुरल अर्थ के फोर्सेस को पूरी तरह से डिस्टर्ब कर रहे हैं। तो इससे क्या होता है कि ओवरऑल हमारी जो लोड झेलने की क्षमता होती है सॉइल की, और जो नीचे चट्टान है उसकी लोड झेलने की क्षमता बहुत कम हो जाती है, जिसकी वजह से हम लोग जो लिथोस्फीयर है, जो अर्थ सरफेस है, उसमें बहुत ज़्यादा बैठने की संभावना और वेव्स जनरेट होने की, शॉक वेव्स जनरेट होने की संभावना बढ़ जाती है। तो ये सब छोटे-छोटे कारण हैं जिनको हम लोग को सबको समझना चाहिए, और इसको अगर इस तरफ हम लोग बढ़ेंगे, अर्थक्वेक रेजिस्टेंट बिल्डिंग हम लोग बनाएंगे, तो कुछ नेचुरल कॉजेज ऑफ अर्थक्वेक आने के हम लोग उसको कम कर सकते हैं। नेचुरल रेजिस्टेंट जो कारण है उनको हम लोग पूरी तरह ख़त्म तो नहीं कर सकते, लेकिन अगर हमारे हम लोग अर्थक्वेक रेजिस्टेंट बिल्डिंग बनाएंगे तो उसको हम लोग काफ़ी हद तक रोक सकते हैं। अर्थक्वेक रेजिस्टेंट बिल्डिंग बनाने के तरीके भी हम लोग ने डिस्कस किए थे अभी, जो कि हम लोग बीम कॉलम जॉइंट हम लोग अच्छे से बनाएंगे, और स्लैब बीम जॉइंट अच्छे से बनाएंगे, और नीचे जो फाउंडेशन है जो कि आइसोलेटेड फुटिंग्स हैं उन सबको हम लोग प्लिंथ बीम नीचे से जोड़ेंगे। तो प्लिंथ बीम से जोड़ने के कारण क्या होता है कि हमारा इवन सेटलमेंट होता है, अनइवन सेटलमेंट नहीं होता है। तो thank you very much, will meet in the next lecture. That's it.